Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं Respiratory System यानी श्वसन तंत्र के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। दोस्तों, यह पार्ट वन है श्वसन तंत्र का। इसमें मैं श्वसन क्या है, श्वसन के कौन-कौन से अंग हैं, नासिका, फेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रैकिया, एल्वियोलाई, लंग्स, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों, सेकेंड पार्ट में बाह्य श्वसन, आंतरिक श्वसन यानी वायवीय अवायवीय श्वसन क्या है, यानी बाह्य श्वसन और कोशिकीय श्वसन क्या है, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। एंड दोस्तों, यदि आप Physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे किसी भी स्टेट का हो, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं श्वसन तंत्र यानी Respiratory System है क्या। शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिएगा दोस्तों, आज आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं श्वसन क्या है यानी Respiration kya h. तो दोस्तों, श्वसन क्या है? श्वसन क्रिया में ऑक्सीकरण होता है, ऊर्जा का उत्पादन होता है, उपापचय यानी कैटाबोलिज्म का कार्य होता है। तो कैसे होता है, श्वसन है क्या? श्वसन जो है ऑक्सीजन के द्वारा भोज्य पदार्थों यानी ग्लूकोज का ऑक्सीकरण यानी कि ऑक्सीडेशन करके ऊर्जा उत्पन्न होने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है? श्वसन कहलाती है। तो दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले हम ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं, फेफड़े में जाता है, फेफड़े में जो एल्वियोलाई होती हैं वहां पे गैसों का एक्सचेंज होता है, अदला बदली होता है। जैसे कि हमारे हृदय से जो पल्मोनरी धमनी जाती है वह रक्त को शुद्ध करने के लिए फेफड़े में जाती है। वहां फेफड़े में पहुंचकर एल्वियोलाई जो होता है वह कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करके कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देता है और ऑक्सीजन को, जो ऑक्सीजन होता है एल्वियोलाई से रक्त में चला जाता है और रक्त के, रक्त में कौन होता है? आरबीसी में हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन जो होता है उस ऑक्सीजन को ग्रहण करके समस्त शरीर के कोशिकाओं तक पहुंचा देता है। और समस्त शरीर की कोशिकाओं में कहाँ जाके पहुंचाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। और माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है दोस्तों? पावर हाउस ऑफ एनर्जी, यानी माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा का भंडार होता है, वह ऊर्जा उत्पन्न करता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में जब ऑक्सीजन पहुंच जाता है तो ऑक्सीजन से क्रिया करके जो ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है, भोज्य पदार्थों का ऑक्सीडेशन करके वहां पे ऊर्जा उत्पन्न होता है और वह ऊर्जा हमारे शरीर में हम उपयोग करते हैं। यही होता है श्वसन क्रिया। श्वसन क्रिया में क्या होता है? उपापचय यानी कि कैटाबॉलिज्म का कार्य होता है। जैसे कि दोस्तों मेटा मेटाबॉलिज्म वाले वीडियो में बता चुकी हूँ कि एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म क्या होता है। सबसे पहले जानिए मेटाबॉलिज्म क्या होता है। यानी मेटाबॉलिज्म वो होता है कि जो हम खाद्य पदार्थ यानी पोषक तत्व खाते हैं या लेते हैं भोजन के रूप में, वे अपने ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होकर शरीर में एकत्रित होते हैं और फिर किसी क्रिया या अभ्यास के दौरान जो एकत्रित ऊर्जा होती है उसे हम प्रयोग करते हैं। यही चयापचय क्रिया यानी कि मेटाबॉलिज्म प्रोसेस कहलाता है। और मेटाबॉलिज्म प्रोसेस दो प्रकार का होता है, एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म क्या होता है? जो हम भोज्य पदार्थ लिए हैं भोजन के रूप में, उसको एकत्रित करके रखना ही एनाबॉलिज्म कहलाता है। जैसे कि दोस्तों कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में लीवर व मांसपेशियों में एकत्रित किया जाता है एंड फैट्स यानी वसा को ग्लिसरीन तथा फैटी एसिड के रूप में एडिपोज टिश्यू के नीचे एकत्रित किया जाता है एंड प्रोटीन को अमीनो एसिड के रूप में परिवर्तित करके हमारे शरीर में एकत्रित किया जाता है। ये हुआ एनाबॉलिज्म प्रोसेस। एंड कैटाबॉलिज्म क्या होता है? जो हमारे श्वसन क्रिया में होता है। कैटाबॉलिज्म में क्या होता है कि जो ऊर्जा एकत्रित करके रखा गया है उस ऊर्जा का किसी क्रिया या अभ्यास के दौरान ऊर्जा के रूप में हम जो प्रयोग करते हैं वही कैटाबॉलिज्म होता है। यही जो श्वसन क्रिया में ऑक्सीजन जो है माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर के ऊर्जा उत्पन्न करता है जिसे हम उपयोग करते हैं, यही कैटाबॉलिज्म होता है। तो श्वसन क्रिया क्या है दोस्तों, इसको आप समझ गए होंगे कि ऑक्सीजन द्वारा भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, श्वसन कहलाती है। तो श्वसन क्रिया में क्या होता है? ऊर्जा उत्पन्न होता है, ऑक्सीकरण क्रिया होता है, कैटाबॉलिज्म क्रिया होता है। ठीक है, अब श्वसन क्रिया क्या होता है ये तो हम समझ गए। अब बात करते हैं श्वसन मार्गों की, कहाँ कहाँ क्रिया करके फेफड़े में पहुंचता है और हमारे रक्त कोशिकाओं तक, रक्त के द्वारा फिर समस्त शरीर के कोशिकाओं तक, फिर माइटोकॉन्ड्रिया तक कैसे पहुंचता है, इसको स्टेप बाय स्टेप समझते हैं।
श्वसन मार्ग यानी कि वायु जिस मार्ग का अनुसरण करके करता है उसे श्वसन मार्ग कहते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या आता है? नासिका आता है। नासिका अंदर जाने वाली हवा को क्या करता है? गर्म करता है, अर्थात हमारे शरीर के तापमान के बराबर करता है और सूंघने की पहचान करता है। यह नासिका जो है कार्टिलेज यानी उपास्थि का बना होता है। नासिका के अंदर चैम्बर में एक रक्षक संवेदी क्या होती है? बाल होते हैं। जो बाल होते हैं वो क्या करते हैं? वो बड़ी वस्तुओं को अंदर जाने से रोकते हैं। और दोस्तों नासिका के अंदर म्यूकस का स्राव होता है। यह म्यूकस क्या करता है? धूल के कण व बैक्टीरिया आदि को अंदर चिपका कर रखता है, अंदर जाने से रोकता है धूल कणों और बैक्टीरिया को। ठीक है, यानी एक तरफ से फिल्टर का कार्य करता है। और प्रतिदिन आधा लीटर म्यूकस नासिका से स्रावित होता है। दूसरा मार्ग क्या है? फेरिंग्स यानी ग्रसनी। ठीक है, नासिका के जस्ट बाद फेरिंग्स यानी ग्रसनी होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। फेरिंग्स यानी ग्रसनी यह मुख्य गुहा के पीछे की ओर एक कीपाकार गुहा में खुलती है। यह साढ़े बारह सेंटीमीटर लंबी होती है। दोस्तों भोजन और वायु दोनों यहाँ से होकर गुजरते हैं। जो हम खाना खाते हैं वो भी, जो हम सांस लेते हैं वो भी, दोनों भोजन और वायु दोनों यहाँ से होकर गुजरते हैं और यहीं से एक्सचेंज होते हैं। यहाँ से ही जो भोजन होता है वह भोजन नली में चला जाता है और जो वायु होता है वह श्वास नली में चला जाता है। जैसे कि श्वास लेते समय जो यहाँ पे इसके नीचे लैरिंग्स के नीचे यानी कि कंठ पे, कंठ पे हमारा एपिग्लोटिस होता है, घांटी ढक्कन का काम करता है। वह जो हम भोजन करते हैं उस समय द्वार से हट जाता है, यानी श्वास नली को ढक देता है और भोजन नली को खोल देता है और भोजन हमारे भोजन नली में चला जाता है। और जब हम श्वास लेते हैं तो वो भोजन नली को ढक देता है और श्वास नली में हमारा वायु चला जाता है, तो इसका काम करता है एपिग्लोटिस। नेक्स्ट मार्ग आता है दोस्तों स्वर यंत्र यानी लैरिंग्स, जिसे कंठ भी कहा जाता है। ठीक है, यह लैरिंग्स यानी स्वर यंत्र जो होता है, जैसे कि चित्र में दिख रहा है, यह किसको जोड़ता है? ऊपर फेरिंग्स को, ग्रसनी को जोड़ता है, नीचे ट्रेकिया को जोड़ता है, यानी कि श्वास नली को जुड़ा रहता है। यह कार्टिलेज का चैम्बर होता है, यानी उपास्थिकाई भी बना होता है।
इसके मुख्य प्रवेश पर, यानी कि यहाँ जो यह शुरुआत होता है उसी मुख्य प्रवेश पर ऊतकों का समूह होता है एपिग्लोटिस, जो एक ढक्कन का काम करता है। जब भोजन हम निगलते हैं तो श्वास नली को ढक देता है, जब श्वास लेते हैं तो भोजन नली को ढक देता है, ठीक है। और इससे स्वर यंत्र यानी कि लैरिंग्स का मुख्य कार्य होता है ध्वनि उत्पादन करना। जैसे कि दोस्तों बाल्यावस्था में लड़के लड़कियों दोनों का स्वर जो होता है, स्वर यंत्र समान होता है, परंतु यौनावस्था के आरंभ में लड़कियों की अपेक्षा लड़कों के कंठ वृद्धि करके बड़े हो जाते हैं और इसलिए लड़कों की ध्वनि लड़कियों से अपेक्षा की तीव्र हो जाती है, ठीक है। इसके अतिरिक्त दोस्तों खांसने, निगलने, श्वासोच्छ्वास तथा श्वसन मार्ग की सुरक्षा भी यह करता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट मार्ग आता है श्वास नली यानी ट्रैकिया। श्वास नली यानी ट्रैकिया जो एक पाइप जैसा होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। यह एक सख्त ट्यूब होता है जो 12 या 10 से 12 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। इसके माध्यम से श्वास फेफड़ों तक पहुंचती है। किसके माध्यम से पहुंचती है? ट्रैकिया यानी कि श्वास नली के माध्यम से फेफड़ों तक वायु पहुंचती है। दोस्तों श्वास नली यानी ट्रैकिया में गोबलेट सेल्स होती है। यह गोबलेट सेल्स जो है श्लेष्मा का स्त्राव करती है और श्लेष्मा जो है श्वास नलिका को नम एवं चिकनी बनाने के साथ साथ अंदर ग्रहण की गई वायु को भी नम बनाने का कार्य करती है, जिससे वायु के साथ आने वाले धूल कण जो होते हैं इससे चिपक जाते हैं और फेफड़ों में नहीं जा पाते। नेक्स्ट है ब्रांची यानी श्वसनिया। दोस्तों जो श्वास नली होता है, ट्रैकिया होता है, यही ट्रैकिया आगे चलकर दाएं फेफड़ों में तीन भागों में और बाएं फेफड़ों में दो भागों में बट जाती है, जिसे ब्रांची या श्वसनिया कहते हैं। एंड दोस्तों नेक्स्ट होता है ब्रांचियोलिस यानी श्वसनिकाएं। यानी दोस्तों जो दाएं फेफड़े में तीन भागों में, बाएं फेफड़े में दो भागों में बढ़ता है, वही फिर अनेक भागों में बढ़ जाता है, अति सूक्ष्म भागों में बढ़ जाते हैं। फिर यानी कि जो श्वसनिया होती है, ब्रांची होती है, आगे चलकर फेफड़ों में अति सूक्ष्म वाहिकाओं में बढ़ जाती है, जिसे श्वसनिकाएं कहते हैं, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। एंड दोस्तों नेक्स्ट होता है एल्वोलाइज यानी कुपिकाएं, या इसको वायु कोष्ठक भी बोला जाता है। तो जो ब्रांचियोलिस होती है, श्वसनिकाएं होती हैं, यानी कि दोस्तों सबसे पहले श्वास नली गया फेफड़ों में, दाएं फेफड़ों में तीन भागों में, बाएं फेफड़ों में दो भागों में, वही अनेक शाखाओं में बढ़ गया, वो ब्रांचियोलिस कहलाया कहलाया या श्वसनिकाएं कहलाया। और वही ब्रांचियोलिस जो है श्वसनिकाएं अंत में जाकर गुच्छे नुमा आकृति में समाप्त होती हैं। यही गुच्छे नुमा आकृति एल्वोलाइज कहलाती है और इनमें गैसों का आदान प्रदान होता है, यानी एल्वियोलाई में ही गैसों का आदान प्रदान होता है, गैसेस एक्सचेंज प्रोसेस होता है। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आता है कि गैसों का आदान प्रदान कहाँ पे होता है, तो एल्वियोलाई में होता है, ठीक है। और यही एल्वियोलाई में रक्त वाहिनियां जुड़ी रहती हैं, रक्त वाहिनियां जुड़ी रहती हैं, यानी कि शुद्ध वायु जो है ऑक्सीजन पल्मोनरी शिराओं में चला जाता है, पल्मोनरी शिराओं के रास्ते बाएं निलय में, अलिंद और निलय में चला जाता है, जिससे एरोटा के द्वारा समस्त शरीर में, महाधमनी के द्वारा समस्त शरीर में भेज दिया जाता है। और अशुद्ध वायु जो होता है पल्मोनरी धमनी से फेफड़ों में आकर के श्वसन द्वारा बाहर आ जाती है। कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि जब हमारे हृदय से पल्मोनरी धमनी जो होता है वो शुद्ध, पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रक्त बहता है। जब पल्मोनरी धमनी अशुद्ध रक्त लेकर के फेफड़ों के पास जाती है और फेफड़ों के पास जाती है तो कहाँ मिलती है? एल्वियोलाई से। एल्वियोलाई के पास जाते ही एल्वियोलाई जो होता है वह CO2 को यानी अशुद्ध वायु को ग्रहण कर करके बाहर निकाल देता है और ऑक्सीजन को रक्त में भेज देता है। वहां का हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है और रक्त शुद्ध हो जाता है। शुद्ध होकर के पल्मोनरी शिराओं से हृदय में चला जाता है और हृदय से महाधमनी के द्वारा समस्त शरीर में भेज दिया जाता है। समस्त शरीर में यानी कि कोशिकाओं में भेज दिया जाता है, समस्त कोशिकाओं में भेज भेज दिया जाता है। और कोशिकाओं में कहाँ भेज दिया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में भेज दिया जाता है। और माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है? ऑक्सीजन को ग्रहण करके माइटोकॉन्ड्रिया भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पादन करता है। यानी कि कहने का तात्पर्य है कि गैसों का आदान प्रदान एल्वियोलाई में होता है, जिसे हम डिफ्यूजन प्रोसेस भी कहते हैं, डिफ्यूजन प्रोसेस भी कहते हैं। जैसा कि दोस्तों हमारे शरीर में श्वसन क्रिया कैसे होती है, अंत में जाकर के ऊर्जा कैसे बनता है, इसको आप भलीभांति समझ गए होंगे। अब बात करते हैं फेफड़े की। जैसे कि दोस्तों फेफड़ा हमारा मुख्य श्वसन अंग होता है। ये सभी तो हमारे रास्ते थे यहाँ फेफड़ों तक जाने के लिए, एल्वियोलाई तक जाने के लिए। और मुख्य श्वसन अंग हमारा फेफड़ा है। अब फेफड़ा जो है संख्या में दो होता है, यानी थोरेसिक यानी वक्ष गुहा के दोनों ओर होता है। इसका रंग मैरून स्लेटी स्पंज के समान एक थैली जैसी होती है। और दाहिना फेफड़ा कुछ ज्यादा बड़ा होता है, ठीक है, बाएं से। और दाएं फेफड़े का वजन 620 ग्राम और बाएं फेफड़े का वजन 570 ग्राम होता है। और फेफड़ों के आधार पर दोस्तों दोनों फेफड़ों के नीचे कार्टिलेज की बनी हुई एक पट्टी से जुड़ी होती है, उस पट्टी का नाम है डायफ्राम। ठीक है, इसी डायफ्राम पर हमारा फेफड़ा जो है टिका रहता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। और यह डायफ्राम जो होता है किससे बना होता है? इंटरकॉस्टल मसल से बना होता है। इसी इंटरकॉस्टल मसल्स के फैलने तथा सिकुड़ने से डायफ्राम जो होता है नीचे तथा ऊपर होता है, जिससे वायु अंदर और बाहर होती है, यानी श्वसन क्रिया होती है। जैसे कि दोस्तों एक फेफड़े का लगभग एक फेफड़े में लगभग 300 करोड़ छोटी छोटी कुपिकाएं यानी एल्वियोलाई पाई जाती हैं, जिनकी सतह का क्षेत्रफल लगभग 90 वर्ग मीटर होता है। इन्हीं कुपिकाएं यानी एल्वियोलाई में O2 और CO2 का विनिमय यानी एक्सचेंज होता है। और प्रत्येक फेफड़ा जो होता है एक प्लूरल मेम्ब्रेन से घिरा होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, फेफड़ा किससे घिरा होता है, किससे ढका होता है? प्लूरल मेम्ब्रेन से, ठीक है। और इस प्लूरल मेम्ब्रेन के अंदर क्या भरा रहता है? प्लूरल द्रव भरा रहता है। यह प्लूरल मेम्ब्रेन जो होता है दो स्तर इसके होते हैं, पेराइटल प्लूरा और विसरल प्लूरा, ठीक है। यह आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। जो फेफड़ा होता है किससे ढका होता है? प्लूरल मेम्ब्रेन से ढका होता है। और कितने स्तर का होता है? दो स्तर का होता है यह प्लूरल मेम्ब्रेन, पेराइटल प्लूरा और विसरल प्लूरा। इस दोनों स्तरों के बीच में एक द्रव भरा रहता है जिसे प्लूरल द्रव कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने देखा कि डायफ्राम पर जो फेफड़ा होता है वो सधा रहता है। जब डायफ्राम जो होता है इंटरकॉस्टल मसल्स की बना होता है, जब इंटरकॉस्टल मसल्स फैलता है तो डायफ्राम जो होता है वह नीचे चला जाता है और फेफड़े का आयतन बढ़ जाता है और जो बाहर की वायु होती है वह फेफड़े के अंदर आने लगता है और हम श्वसन ग्रहण करते हैं, श्वास लेते हैं। और जब इंटरकॉस्टल मसल सिकुड़ता है तो डायफ्राम ऊपर उठ जाता है और फेफड़े का आयतन कम हो जाता है और जो और हम जो वायु होते हैं बाहर छोड़ते हैं यानी श्वास छोड़ते हैं, तो यही क्रिया होती है श्वसन में। तो दोस्तों हमने जाना कि श्वसन क्रिया क्या है और कौन-कौन से श्वसन अंग हैं, इसके बारे में इस वीडियो में जाना कि श्वसन क्या है। श्वसन पूरी तरह से ऊर्जा उत्पन्न करने की क्रिया है। श्वसन में क्या होता है? भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न किया जाता है, ठीक है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ठीक है। ऑक्सीजन के द्वारा भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न करने की प्रक्रिया ही श्वसन कहलाती है। ऊर्जा उत्पन्न कहाँ होती है? लास्ट में जाकर के माइटोकॉन्ड्रिया में। और हमारा श्वसन कहाँ पे पूर्ण होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में, कोशिकीय श्वसन में।
एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि श्वसन के कौन-कौन से चरण होते हैं, कौन-कौन से स्टेप होते हैं Respiration के, जैसे कि बाह्य श्वसन, गैसों का परिवहन, आंतरिक श्वसन। तो दोस्तों I hope कि दोस्तों आज का ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, कहीं भी कोई डाउट नहीं होगा दोस्तों। एक से दो बार इस वीडियो को देख लेंगे तो आपको अच्छी तरीके से सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए डेली बेसिस पे मैं इसी तरह वीडियोज बनाती रहूं। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं उसका अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।